नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Settlement TV. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा होगा, उसको प्रेस कर लीजिएगा। उसके बगल में एक बेल आइकन भी होता है, उसको भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो डालूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं top 4 loan apps for bad CIBIL score. यानी अगर आपका कम सिबिल स्कोर है, खराब सिबिल स्कोर है, घटिया सिबिल स्कोर है, तो मैं आपको 4 ऐसी एप्लीकेशन बताऊंगा जहां से आप बहुत ईजिली लोन अप्लाई कर सकते हैं और बहुत ईजिली आपको लोन प्राप्त हो सकता है। ये वीडियोस मैंने बनाया है सैलरीड के लिए, सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए। तो अगर आप सैलरीड हैं या आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, आप लोन लेना चाहते हैं, तो इस वीडियो को बिल्कुल कंटिन्यू एंड तक वॉच करते रहिएगा। बहुत ही कमाल की मैं आपको 4 एप्लीकेशन बताने वाला हूँ। दोस्तों आप लोगों से मेरी एक गुजारिश है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को भी फटाफट से लाइक कर दीजिएगा। और एक और मैं आप लोगों के लिए जरूरी बात बता दूं, मैं जितनी भी आपको ऑनलाइन लोन एप्लीकेशन बताता हूं ये सभी NBFC या बैंक रजिस्टर्ड लोन एप्लीकेशन होती हैं। तो अगर आप यहाँ से लोन अप्लाई करते हैं तो terms and condition, loan agreement letter, sanction letter, about this आपका सेक्शन वगैरह जरूर ध्यान से पढ़ लीजिएगा, तभी लोन अप्लाई कीजिएगा। और मैं देखता हूँ बहुत सारे लोग अलग अलग लोन एप्लीकेशन से बार बार लोन अप्लाई करते रहते हैं, तो ऐसा भी बिल्कुल मत कीजिएगा, इससे भी आपके सिबिल स्कोर में निगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। दोस्तों जितनी भी ये कम सिबिल स्कोर पर लोन प्रोवाइड कराने वाली एप्लीकेशंस होती हैं, यहाँ पर लोन अप्रूवल जो क्राइटेरिया होता है उसमें आपका इनकम टू एक्सपेंस रेशियो देखा जाता है, ठीक है। डेमोग्राफिक्स में आपकी एज, मैरिटल स्टेटस, एजुकेशन वगैरह देखी जाती है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो प्रोफेशनल एक्सपीरियंस में आपका tenure with the employer, job stability, total work experience वगैरह, ये सभी चीज़ें कंसीडर करके ही आपको लोन प्रोवाइड कराया जाता है। और आपका लोन रिजेक्ट भी हो सकता है, बहुत सारे कारण हो सकते हैं जिसमें अगर आपने कोई फॉल्स इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा दी अपनी इनकम के रिगार्डिंग, या फिर आपने कोई ऐसा अमाउंट ऑप्ट कर लिया जो कि आप अफोर्ड नहीं कर सकते, तब भी आपका लोन जो है वो रिजेक्ट हो सकता है, ठीक है। एक मैं आप लोगों के लिए और ज़रूरी बात बता दूं कि जितनी भी ये कम सिबिल स्कोर पर लोन प्रोवाइड कराने वाली एप्लीकेशन है, ऐसा नहीं है कि आपका बहुत कम सिबिल स्कोर है आपको लोन प्राप्त हो सकता है, नहीं। अगर आपका सिबिल स्कोर तो बहुत ज़्यादा कम डाउन नहीं है, मतलब कि ये तो डिपेंड करेगा एप्लीकेशन टू एप्लीकेशन कि वहाँ पर कितना जो है सिबिल स्कोर कंसीडर करते हैं वो। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा अगर आपका सिबिल स्कोर ख़राब है, 600 से भी कम है, ठीक है, 650 से भी कम हो गया, तो फिर आपको लोन मिलने में दिक्कत परेशानी आती है। फिर आपको बहुत सारे जो है पैरामीटर्स उसका फुलफिलमेंट करना पड़ता है, उसके बाद ही आपको लोन प्रोवाइड होता है, ठीक है। तो ये बातें ध्यान रखिएगा, तभी लोन अप्लाई कीजिएगा। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ उन 4 लोन एप्लीकेशंस के बारे में जो कि फिलहाल अभी वर्क कर रही हैं, लोन प्रोवाइड करा रही हैं। ये एक न्यू अपडेट है जनवरी 2024 का, और आपको बहुत ही आसानी से लोन प्राप्त हो सकता है कम सिबिल स्कोर पर। आइए मैं आपको बताता हूँ कौन सी एप्लीकेशन है, लेकिन अप्लाई करने से पहले terms and condition, loan agreement letter, sanction letter, about this आपका सेक्शन वगैरह जरूर ध्यान से पढ़ लीजिएगा।
दोस्तों नंबर 1 पर जिस ऐप को मैंने रखा है, यहाँ से मैंने खुद लोन अप्लाई करके दिखाया है। 40,000 रुपये का मुझे लोन प्राप्त हुआ था। हालांकि मेरा सिबिल स्कोर ठीक था जब मुझे लोन प्राप्त हुआ था। यहाँ पर कम सिबिल स्कोर पर भी आपको लोन प्राप्त हो सकता है। एप्लीकेशन का नाम है money view personal loan app. Money view की अगर मैं बात करूँ तो मुझे यहाँ पर सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड से लोन मिल गया था, लेकिन मेरा सिबिल स्कोर अच्छा था। अगर आपका सिबिल स्कोर कम है, मतलब सिबिल स्कोर अगर आपका 600 है, एक्सपीरियन का 650 है, तो आप यहाँ से लोन अप्लाई करके देख सकते हैं। इजीली आपको लोन मिल सकता है 5,000 रुपये से लेकर मैक्सिमम 10 लाख रुपए तक का। रिपेमेंट पीरियड की बात करूं तो 3 महीने से लेकर 5 साल तक का आपको प्राप्त हो सकता है। एनुअल इंटरेस्ट रेट की बात करूं 16 से लेकर 39% जो है यहाँ पर चार्ज किया जाता है। प्रोसेसिंग फी की बात करूं 2 से लेकर 8% तक चार्ज की जाती है। एलिजिबिलिटी में आपका सैलरीड या सेल्फ एम्प्लॉयड होना जरूरी है और डॉक्यूमेंट्स में आपको चाहिए होगा आधार card, PAN card, selfie. कुछ केसेज में आपको इनकम वेरिफिकेशन कराना पड़ सकता है। तो ये एप्लीकेशन जो है ये बहुत ही कमाल की है। इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आप मेरे लिंक से यहाँ पर लोन अप्लाई करेंगे और जो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में कोड प्रोवाइड कराया है उसको रेफरल कोड में एंटर करेंगे, काफ़ी ज़्यादा आपके चांसेस रहेंगे लोन अप्रूव होने के। तो ध्यान जरूर रखिएगा, ठीक है। चलिए अगली ऐप की तरफ बढ़ते हैं। अगली जो एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन का नाम है क्लिकफिन। अब क्लिकफिन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर लोन जो मिलता है वो मिलता है सैलरीड के लिए। सैलरीड के लिए यहाँ पर लोन मिलता है 20,000 रुपये से लेकर 15 लाख रुपए तक का। मिनिमम आपकी जो सैलरी है वो 20,000 पर मंथ होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा। एपीआर की बात करूं तो 18 से लेकर 32% पर एनम जो है यहाँ पर चार्ज किया जाता है। 6 महीने से लेकर 60 महीने तक का आपको यहाँ पर टेन्योर मिल सकता है। Aadhaar card, PAN card, salary slip और बैंक स्टेटमेंट चाहिए होगा अगर आप लोन अप्लाई करते हैं तो। सिबिल स्कोर आपका 670 से प्लस होना चाहिए, ठीक है। तो ये भी बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है, अब्बार्ट्स की एप्लीकेशन है। अब्बार्ट्स कैपिटल प्राइवेट लिमिटेड NBFC company का इनके नाम है, तो उसी के बिहाफ पर एप्लीकेशन वर्क करती है, ठीक है। चलिए अगली ऐप की तरफ बढ़ते हैं। अगली जो एप्लीकेशन है इसका नाम है फिनेबल पर्सनल लोन ऐप, जिसको नंबर 3 पर मैंने रखा है। फिनेबल की बात करूं तो इनकी RBI registered lending partner है Finable credit private limited, DMI finance private limited. यहां पर आपको लोन अमाउंट 50,000 रुपए से लेकर 10 लाख रुपए तक का प्राप्त हो सकता है। पर्सनल लोन आपको लो क्रेडिट स्कोर पर भी प्राप्त हो सकता है। और अगर मैं अपनी बात करूं तो यहाँ पर हमें बहुत सारे सब्सक्राइबर्स ने मेल किए हैं या मैसेज किए हैं कि उनको 660 to 700 के आसपास सिबिल स्कोर पर भी लोन प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो आप चाहो तो यहाँ से फिनेबल से अप्लाई करके देख सकते हो, लेकिन ध्यान रखिएगा इनका जो रिपेमेंट पीरियड है वो 6 महीने से लेकर 60 महीने तक का यहाँ पर आपको प्राप्त हो सकता है। बाकी लोन अमाउंट जो है 50,000 रुपये से लेकर 10 लाख रुपए तक का आपको प्राप्त हो सकता है। और मैं मैक्सिमम जो इनका APR है वो है 27.6%। एलिजिबिलिटी में आपका सैलरी होना जरूरी है, 25,000 सैलरी होनी चाहिए अगर आप किसी मेट्रो सिटी से हैं, और 15,000 सैलरी होनी चाहिए अगर आप किसी टीयर 2 या किसी अदर सिटी में रहते हैं। फुल टाइम एम्प्लॉयड होना जरूरी है, मोर देन 6 मंथ वर्किंग, मतलब 6 महीने से ज़्यादा आपके वर्क हो गया हो, मतलब काम करते हुए जिस भी कंपनी में आप काम कर रहे हैं 6 महीने से ज़्यादा हो गए हो, ठीक है। आधार कार्ड, पैन कार्ड और 1 महीने की सैलरी स्लिप यहाँ पर चाहिए होगी। बाकी यहाँ पर आपसे बैंक स्टेटमेंट भी लिया जा सकता है, ठीक है। चलिए अगली ऐप की तरफ चलते हैं। अगली जो एप्लीकेशन है ये भी बहुत ही कमाल की है। नाम है इस एप्लीकेशन का लैंडिंग प्लेट। अब लैंडिंग प्लेट की मैं बात करूं तो हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हैं जिनको यहाँ से कम सिबिल स्कोर पर लोन प्राप्त हो जाता है। अगर आपका सिबिल स्कोर 680, 690, 700 के आसपास है तो भी आपको लोन मिल सकता है landing plate personal loan app से। सैलरी के लिए आपकी मिनिमम सैलरी यहाँ पर 20,000 रुपये होनी चाहिए। 10,000 रुपये से लेकर 2.5 लाख रुपए तक का आपको लोन मिल सकता है। इंटरेस्ट रेट की बात करूँ तो स्टार्ट हो जाता है 12% से, बाकी APR 12 से लेकर 36% तक यहाँ पर चार्ज किया जाता है। 3 महीने से लेकर 15 महीने तक का आपको यहाँ पर टेन्योर मिल सकता है। लोन्स अवेलेबल हैं क्रेडिट स्कोर इंप्रूव करने के लिए, यानी कम सिबिल स्कोर कम क्रेडिट स्कोर पर भी आपको लोन प्राप्त हो सकता है। Aadhaar card, PAN card, salary slip और बैंक स्टेटमेंट चाहिए होगा अगर आप यहाँ से लोन अप्लाई करते हैं तो। तो दोस्तों ये तो हो गई top 4 loan apps for bad CIBIL score, ठीक है। तो अगर आप इनमें से किसी भी एप्लीकेशन का यूज़ कर रहे हैं तो अपनी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग एप्लीकेशन सेलेक्ट कीजिए और अच्छे से रेटिंग्स रिव्यूज़ वगैरह पढ़िए, फिर लोन अप्लाई कीजिए। और मैं जितनी भी आपको एप्लीकेशंस बताता हूँ ये सभी NBFC या बैंक रजिस्टर्ड एप्लीकेशन होती हैं। प्ले स्टोर में कुछ फर्जी लोन एप्लीकेशन भी मौजूद हो सकती हैं, तो ऐसी लोन एप्लीकेशन से आपको हमेशा बचकर रहना है। आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि जिस एप्लीकेशन से भी आप लोन अप्लाई कर रहे हैं वो NBFC या बैंक रजिस्टर्ड एप्लीकेशन हो। और ये केवल अबाउट this app के सेक्शन में लिख देने मात्र से ही नहीं होता है, आपको खुद से एप्लीकेशन के बारे में पता जरूर लगाना चाहिए, तभी लोन अप्लाई करना चाहिए। मैं अगर खुद की बताऊं, मैं काफ़ी रिसर्च करता हूं आप लोगों के लिए, तब मैं आपको एप्लीकेशन ढूंढ के सर्च करके बताता हूं कौन सी अभी वर्किंग है। तो मैं वर्किंग वाली लोन एप्लीकेशन के अपडेट देता हूं। बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करते हैं कि आप बार बार सेम एप्लीकेशन रिपीट करते हो। नहीं, ऐसा नहीं है। मैं आपको बताता हूँ वर्किंग एप्लीकेशन, क्योंकि मैं देखता हूँ बहुत सारी एप्लीकेशन कभी वर्क करती हैं कभी नहीं करती हैं। तो जो वर्किंग होती हैं फिलहाल लोन प्रोवाइड करा रही होती हैं, उन्हीं एप्लीकेशन का मैं आपको अपडेट प्रोवाइड कराता हूँ इस चैनल पर। और ध्यान रखिएगा, अगर आप इनमें से किसी भी लोन एप्लीकेशन का यूज़ कर रहे हैं तो terms and condition, loan agreement letter, sanction letter, about this app का सेक्शन वगैरह जरूर ध्यान से पढ़ लीजिएगा। प्ले स्टोर में फर्जी लोन एप्लीकेशन भी हो सकती हैं, उनसे आपको बचकर रहना है। और उससे भी ज़्यादा जरूरी बात यह है कि मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी एप्लीकेशंस का लिंक प्रोवाइड कराया है। अगर आपका सिबिल स्कोर ठीक है तो आप ट्रू बैलेंस से अप्लाई करके देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां से आप लेवल अप लोन से सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड से लोन प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपके किसी फ्रेंड को लोन की आवश्यकता है तो आप ट्रू बैलेंस का यूज़ कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। मेरे लिंक का अगर आप इस्तेमाल करेंगे ज़्यादा चांसेस रहेंगे आपका लोन अप्रूव होने के। और हाँ, terms and condition, loan agreement letter, sanction letter, about this app का सेक्शन वगैरह जरूर ध्यान से पढ़ लीजिएगा, चाहे आप ट्रू बैलेंस या किसी भी लोन एप्लीकेशन से लोन अप्लाई कर रहे हो। दोस्तों एक और मेरी आप लोगों से गुजारिश है, बहुत सारे लोग वीडियो देख रहे हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके DM के माध्यम से अपने सवालों के जवाब ले सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।